Best Samsung smartphones under thirty thousand. कौन से हैं वो टॉप फाइव सैमसंग के स्मार्टफोन्स जो अगर तुम खरीदोगे तो तुम्हारा पैसा वेस्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले आता है सैमसंग का A33। अच्छी चीजों से शुरू करते हैं पहले तो इसकी Display का साइज काफी ज्यादा अच्छा है, सुपर एमोलेड Display है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, काफी मॉडर्न फील है और पूरा पूरा दिन गेम्स खेलते रहने के लिए पांच हजार एमएएच की बैटरी भी है। इस फोन के और पॉजिटिव पॉइंट्स में आता है सबसे पहले इसका camera. चार कैमरे हैं, 48 मेगापिक्सल का मेन लेंस है OIS के साथ, दूसरा है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और बाकी दोनों में सबसे पहले है 5 मेगापिक्सल का मैक्रो। अच्छी बात है कि भाई मैक्रो दिया भी तो 2 मेगापिक्सल का नहीं दिया। और चौथा है 2 मेगापिक्सल का depth sensor, in short useless. बाकी फ्रंट camera है 13 मेगापिक्सल का, तो सैमसंग के कैमरास के ऊपर कभी आशंका नहीं करनी चाहिए, काफी अच्छा सेटअप है। और भी कुछ बढ़िया चीजें हैं जैसे IP67 की रेटिंग, मिट्टी और पानी से सुरक्षा के लिए 12 5G के बैंड्स हैं, ड्यूअल स्पीकर्स हैं और सिम स्लॉट हाइब्रिड है। लेकिन अब कोई परफेक्ट तो होता नहीं है, चाहे वो इंसान हो या प्रोडक्ट, तो बुरी चीजें तो हैं। सबसे पहले तो डब्बे के अंदर चार्जर नहीं मिलता, अलग से खरीदना पड़ेगा। दूसरी बुरी चीज है कि इसके अंदर हेडफोन जैक नहीं है, काफी लोगों का दिल दुखेगा ये सुन के। और तीसरी खराब चीज है, सरप्राइज मत होना, Display, क्योंकि पच्चीस हजार का होने के बाद भी वो यू शेप वाली नॉच बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और रिफ्रेश रेट भी सिर्फ 90 हर्ट्ज का ही है, 120 हर्ट्ज का तो होना ही चाहिए था। और लास्ट खराब चीज है इसका प्रोसेसर एक्सिनोस 1280, जो डे टू डे लाइफ के लिए तो ठीक है, लेकिन हैवी Gaming के लिए प्रोसेसर बिल्कुल भी नहीं बना है। और इस फोन में ना तो 4K में वीडियोस देख पाओगे ना ही HDR में, क्योंकि प्रोसेसर सपोर्ट ही नहीं करता। तो भैया फोन लेना कैसे चाहिए? जिन्हें रोजमर्रा के काम करने हैं, जिन्हें इतने हैवी टास्क नहीं करने होते और जिन्हें camera भी अच्छा चाहिए, और सैमसंग की ब्रांडिंग तो एडेड एडवांटेज है ही। तो सब्सक्राइब करते हुए हम चलेंगे अपने नेक्स्ट फोन की तरफ, सैमसंग का M53। इसकी Display का साइज A33 से बड़ा है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन इसमें भी है और रिफ्रेश रेट कमाल का है, पंच होल वाली Display है और सुपर एमोलेड प्लस भी है। इन शॉर्ट मौज काट दी Display में। प्रोसेसर है डायमेंसिटी 900 जो ठीक है, not so good not so bad. पांच हजार एमएएच की बड़ी बैटरी इसमें भी मिलेगी और हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ बारह 5G के बैंड्स भी हैं। लेकिन जितनी अच्छी चीजें हैं ना इस फोन के बारे में, उससे कहीं ज्यादा बुरी भी है। सबसे पहले तो इसके camera के मेन लेंस के अंदर OIS नहीं है, पच्चीस हजार का फोन होने के बावजूद। बाकी ओवरऑल camera ठीक है, चार कैमरास का सेटअप है, 108 मेगापिक्सल का मेन लेंस है, 8 का अल्ट्रा वाइड और बाकी दो दो मेगापिक्सल के जिनके बारे में बात ना ही करे तो बेटर रहेगा। और फ्रंट camera है 32 मेगापिक्सल का। लेकिन फोन में ना तो हेडफोन जैक है, ना ही ड्यूअल स्पीकर्स, ना ही चार्जर साथ में मिलता है और एमोलेड Display होने के बाद भी फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड माउंटेड है, ना कि इन Display. तो ये फोन उन लोगों के लिए है जिन्हें कमाल की Display के साथ एक ओके सा प्रोसेसर चाहिए। बाकी इस फोन का camera ठीक ठाक ही है। अब जो हमारा तीसरा फोन है उसका कंपैरिजन इस दूसरे फोन के साथ बहुत ज्यादा किया जाता है। हम बात कर रहे हैं सैमसंग के M52 की। हाँ, फोन थोड़ा सा पुराना जरूर हो गया है, लेकिन आज भी एक काफी अच्छी डील है। तो Display इसकी बहुत अच्छी है, रिफ्रेश रेट एकदम कमाल का है, एमोलेड है, पंच होल है और गोरिल्ला ग्लास 5 की मजबूती के साथ है। और सरप्राइजिंगली प्रोसेसर भी काफी अच्छा है, स्नैपड्रैगन 778G, और बैटरी इसमें भी पांच हजार एमएएच की है, तो बहुत लंबी चलेगी। हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ ग्यारह 5G के बैंड्स हैं, वेरी वेरी गुड। और ये फोन भी मिट्टी पानी तूफान से बखूबी बच जाएगा IP67 की रेटिंग के साथ। लेकिन डेफिनेटली कुछ बड़ी कमियां भी हैं। सबसे पहले तो हेडफोन जैक नहीं है, ड्यूअल स्पीकर्स भी नहीं है। हाँ, एमोलेड Display जरूर है, लेकिन फिंगरप्रिंट स्कैनर फिर भी साइड माउंटेड है। और चार्जर भी डब्बे में सिर्फ 15 वॉट का ही मिलता है। वैसे तो सैमसंग का फोन है तो चार्जर डब्बे के अंदर मिल रहा है, यही बहुत बड़ी बात है। और तीन कैमरे फोन के अंदर, जिसमें मेन लेंस है 64 मेगापिक्सल का, जिसमें OIS नहीं है। क्यों यार क्यों? बाकी अल्ट्रा वाइड है 12 मेगापिक्सल का और तीसरा मैक्रो है 5 मेगापिक्सल का। और फ्रंट कैमरा है 32 मेगापिक्सल का। तो ओवरऑल कैमरा सेटअप अच्छा है, बस OIS की कमी है। तो ये फोन कहीं ना कहीं काफी सारे लोगों के लिए सही है। अच्छी Display है, प्रोसेसर भी अच्छा है और बैटरी तो बड़ी है ही। बस कैमरे में थोड़ी सी दिक्कत है, बाकी सब तो चंगा है। लिस्ट में चौथा फोन आता है Samsung A52s। तो अभी तक तो आदत ही पड़ गई है, सैमसंग का फोन है तो Display तो अच्छी होगी। एमोलेड के साथ साथ रिफ्रेश रेट भी कमाल का है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन इसमें भी है और सेंटर पंच होल वाला मॉडर्न डिजाइन है। और फाइनली एमोलेड स्क्रीन का पूर्ण इस्तेमाल करते हुए फिंगरप्रिंट स्कैनर इन Display है। प्रोसेसर इसमें भी स्नैपड्रैगन 778G है, जो अच्छा तो है, लेकिन 30,000 में डेफिनेटली बेटर प्रोसेसर्स मिल जाते हैं बहुत आसानी से। 12 5G के बैंड्स और एक हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ इसका कैमरा भी काफी अच्छा है। चार कैमरे हैं, 64 मेगापिक्सल का मेन लेंस है जिसमें OIS है फाइनली, दूसरा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा है 5 मेगापिक्सल का मैक्रो और चौथा है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ। अच्छी बात है कि भाई मैक्रो 5 मेगापिक्सल का दिया है, कुछ काम तो आएगा। बाकी फ्रंट कैमरा इसका भी 32 मेगापिक्सल का है, तो प्राइस के हिसाब से कैमरा बहुत अच्छा है। और तो और इसके अंदर हेडफोन जैक भी है, IP67 की रेटिंग भी है। अभी और सुनो, ड्यूअल स्पीकर्स भी हैं। तो क्या ये एक परफेक्ट सैमसंग स्मार्टफोन है? ऐसे कैसे? इसका डाउन साइड है इसकी बैटरी 4500 mAh की बैटरी है जो ओके ओके है, कोई क्रेजी बैटरी बैकअप नहीं मिलने वाला। और चार्जर भी साथ में सिर्फ 15 वॉट का ही मिलता है। और अगर एक नॉर्मल फोन के नजरिए से देखें तो डेफिनेटली ओवर प्राइस्ड लगता है फोन, लेकिन साथ ही में सैमसंग अपनी ब्रांड वैल्यू भी लेके आता है, तो रोकड़ा तो लेंगे ये। और जो लास्ट एंड फाइनल फोन है, ये मेरे सैमसंग के one of the most favourite smartphones में से एक है, Samsung S20 FE 5G। हाँ, इसकी नॉर्मल प्राइस 30,000 से थोड़ी ज्यादा है, लेकिन कुछ कार्ड ऑफर्स लगा के या फिर जो रेगुलर सेल्स वगैरह चलती रहती हैं उसमें ये बहुत आराम से 30,000 से नीचे मिल जाता है। तो Display इसकी भी सुपर एमोलेड है, बढ़िया रिफ्रेश रेट के साथ, और साथ ही में इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। प्रोसेसर भी बहुत अच्छा है, स्नैपड्रैगन 865, अंत का पावरफुल और स्टेबल। कैमरा भी इसका बहुत अच्छा है, 12 मेगापिक्सल का मेन लेंस है OIS के साथ, दूसरा है 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा है 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो। फ्लैगशिप वाली फील नहीं आ रही। बाकी फ्रंट कैमरा है 32 मेगापिक्सल का। तो ओवरऑल अगर 30,000 के नीचे ये फोन मिल जाता है तो इसका camera one of the best है। 9 5G बैंड्स और एक हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ IP68 की रेटिंग भी है। तो धूल मिट्टी पानी से तो डरने की टेंशन ही हटा दो। और तो और ड्यूअल स्पीकर्स भी हैं, लेकिन अब कमियां तो हैं ही। सबसे पहले तो बैटरी थोड़ी छोटी है, 4500 mAh की है, और इसके साथ भी डब्बे के अंदर 15 वॉट का चार्जर मिलता है। बिना सेल के ये फोन 30,000 से ऊपर मिलता है और उस प्राइस रेंज में 15 वॉट का चार्जर एक मजाक लगता है। और इसकी फ्रंट ग्लास की प्रोटेक्शन है गोरिल्ला ग्लास 3 की, अगेन तीस हजार से ऊपर गोरिल्ला ग्लास थ्री सुनना एक मजाक है। तो ये फोन ऑलमोस्ट हर बंदे के लिए अच्छा है क्योंकि इसका Display भी अच्छा है, प्रोसेसर भी और camera भी। तो यही थे वो टॉप फाइव Samsung Smartphones Under 30,000। तो मेन वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। अब वक्त है मिनी व्लॉग का। तो ये फुल पहाड़ी गांव है और यहाँ पे टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी पहुंची ना पहुंची हो, पहने पास तो जरूर पहुंच गए भाई।